Hello friends, welcome to SK Gyan study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग एक साथ देखेंगे jod ghatav guna bhag को। इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग को जोड़ सीखना है। तो यहाँ पर देखिए एक और चार था, उसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, पाँच। यदि जिनको दिक्कत होता होगा जोड़ने के लिए वो ए, क्या करे, लकीर का सहायता ले। यानी चार है पहले से और एक को जोड़ना है तो चार लकीर पहले खींच दें, उसके बाद एक लकीर और खींचें, तो एक लकीर खींचेंगे। आप सबको जोड़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच, कितना हो गया पाँच। इस प्रकार पाँच लिखेंगे। जिनको डायरेक्ट आता है वो डायरेक्ट जोड़ेंगे। तो यहाँ पर आठ और दो को जोड़ना है, आठ दो कितना हो गया, तो आठ और दो होता है दस, कितना होता है दस। अब यहाँ पर देखिए यहाँ कुछ बाकी नहीं था तो इसलिए डायरेक्ट दस का क्या लिखेंगे, जीरो। क्यों? क्योंकि दस जब ऐसे लिखते हैं तो इसका जो इकाई अंक होता है उसी को लिखा जाता है, दहाई अंक को रख लिया जाता है हासिल में या यहाँ पर रख देंगे, ठीक। तो एक, अब सबको जोड़ेंगे, छः तीन कितना होता है नौ, नौ एक दस, फिर दस हो गया, दस का क्या हो जाएगा शून्य, बाकी एक। अब ये एक कहाँ चल जाएगा, फिर यहाँ इसके ऊपर चल जाएगा, ठीक। अब इसको जोड़ेंगे तो सात पाँच बारह एक कितना होगा तेरह। अब लास्ट में तेरह है, अब इसके बाद कोई संख्या नहीं है, इसलिए हम इस तेरह को क्या करेंगे, पूरा लिख देंगे तेरह। इस प्रकार आप जोड़ बना सकते हैं। तो चलिए अब घटा की ओर चलते हैं। तो घटा में क्या करना है, सबसे पहले आपको घटा बनाने से पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि जब हम घटाते हैं किसी भी संख्या में तो जो संख्या प्राप्त होती है उसको और जो घटाएं दोनों को जोड़ने पर ये संख्या आ जाएगी। कहने का मतलब ये पाँच है, पाँच रुपया था मेरे पास और पाँच रुपया हमने खर्च कर दिया तो बचेगा कितना, तो जीरो रुपया बचेगा, यानी कुछ नहीं बचेगा, यहाँ पर जीरो। तो अब इस दोनों को जोड़ते हैं तो ये पुर जाता है, वही बात मैं बताना चाहता हूँ। तो यहाँ पर देखिए अब क्या करना है, घटाना है तो पाँच में से पाँच गया, जीरो हो गया। अब ये कितना है, छः है, कितना है छः। छः में से दो को हमको घटाना है, छः में से जब दो को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। कैसे हम घटा लिए, पहले आप छः लकीर खींच दीजिए, चार पाँच छः, अब दो लकीर को काट दीजिए तो बचता कितना है चार। इस प्रकार हम घटा लिए। फिर कहता है सात में से तीन जब घटता है तब कितना आएगा, तब भी चार आएगा, कितना आएगा चार। आप उंगली का सहारा ले सकते हैं इस प्रकार। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, ठीक, उसके बाद छः सात। अब सात में से किस कितना घटाना, तीन घटाना था, तो एक दो तीन घटा दीजिए, तो एक दो तीन चार एक ना बचा। तो उस प्रकार आप कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर नौ है, नौ में से चार घटाना है, नौ में से जब चार घटा देंगे तब आ जाएगा हमें पाँच आ जाएगा, कितना आ जाएगा पाँच। इस प्रकार आप घटा बना सकते हैं। ये तो सिंपल घटा था, मैं आपको उदाहरण के लिए एक और घटा लेता हूँ जिसमें आपको आ, पैसा लेना पड़ता है।
अब देखिए कुछ इस प्रकार जब घटा दिया रहेगा तब कैसे बनाएंगे। यहाँ तीन है तो तीन में सात तो घटता नहीं है, तब उसको क्या करेंगे, तीन के बगल वाले से पैसा लेंगे। क्या लेंगे, पैसा लेंगे। तो तीन के बगल वाला एक जब पैसा देगा तो हो जाएगा ये तेरह हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तेरह। अब इस तेरह में से सात को घटाना, ये कितना हो गया, तेरह। तेरह में से जब सात घटाएंगे तो बचेगा हमें छः। कितना बचेगा, छः। कैसे बच गया छः, तो तेरह लकीर खींच देंगे, छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, और इसमें सात लकीर को मिटा देंगे या काट देंगे। अब देखो कितना बचा है, दो चार छः, इसलिए छः लिख दिए। इस प्रकार हम बनाना। अब देखिए ये इसको पैसा दिया था एक, यानी ये एक जब किसी को आप रुपया दान कर दें तो आपको तो एक रुपया घट जाएगा। तो एक रुपया कहने का मतलब यानी सात है तो, लेकिन वास्तव में कितना, ये छः ही है, क्योंकि एक रुपया ये दे दिया है। अभी छः है, इससे पैसा लेगा तो ये तो पैसा दे नहीं सकता क्योंकि पहले से ही शून्य है, तो ये इसके पास जाएगा, तो ये पैसा देगा इसको, ये दस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ये दस होगा। ये जब दस होगा फिर ये इसको देगा तो ये नौ हो जाएगा। कितना होगा, नौ। तब ये हो जाएगा सोलह। कितना होगा, सोलह। आप सोलह में से आठ घटा लीजिए, सोलह में से आठ के कितना बचेगा, आठ बचेगा। अब ये नौ क्यों हुआ, क्योंकि दस तो इससे पैसा लिया था, लेकिन ये इसको दे दिया था ना, इसीलिए ये क्या हो जाएगा, ये नौ हो गया। तो नौ में से नौ गया, फिर यहाँ जीरो बचेगा। और देखिए यहाँ पर ये छः नहीं है, अब पाँच बचा। क्यों, ये इसको एक पैसा दे दिया था, इसलिए ये क्या हो जाएगा, पाँच, पाँच में से एक गया तो चार। इस प्रकार आप सिंपल से घटा को बना सकते हैं। चलिए अब हम गुना की ओर चलते हैं। और अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर इसी तरह के बेसिक मैथ की जानकारी जानना चाहते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए गुना की ओर चलते हैं। देखिए गुना में कुछ इस प्रकार है, आपको हम एक अंक का भी दिखाए हैं, दो अंक का भी दिखाए हैं और तीन अंक का भी दिखाए हैं। तो कैसे बनाएगा वो ध्यान दीजिएगा। ये बोल रहा है कि दो को आप तीन बार पढ़िए। दो को जब हम तीन बार पढ़ते हैं तब कितना हो जाता है, तो दो को जब हम तीन बार पढ़ेंगे कितना हो जाएगा, तो दो तिया छः हो जाएगा। तो इस छः को लिख दीजिए, लिख दिए। फिर दो को बोल रहा है चार बार पढ़ने के लिए, दो को चार बार आप पढ़िए तो छः हो गया, तो डायरेक्ट छः लिखते हैं इस तरह, तो लिख दिए। दो चौक कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। फिर दो पच्चे दस, इसको तो सिंपल से बना लिए, इस प्रकार लिख दिए। लेकिन इसमें जब आते हैं तो ऐसा नहीं है, इसमें जब उसी प्रकार बनाएंगे लेकिन अगर बाकी बच जाएगा तो अगली संख्या में जुड़ता है। जैसे देखिए दो पच्चे दस, दस का जीरो लिखेंगे खाली। जिस प्रकार अभी आप इससे पहले, पहले देखे होंगे कि अगर बच जाता था तो इधर लिखते थे, उसी प्रकार यहाँ पर कितना बच गया, दो पच्चे दस, दस का जीरो, बाकी एक हो गया तो एक अलग में रखेंगे। अब देखिए दो को सात बार पढ़ेंगे, दो सते चौदह, चौदह फिर एक, चौदह एक कितना हो जाएगा, पंद्रह। कितना होगा, पंद्रह, पंद्रह क्या हो जाएगा, पाँच, बाकी फिर एक हो गया, फिर दो छक बारह, बारह एक कितना हो जाएगा, तेरह। इस प्रकार ये तो दो का लिखे। अब देखिए अगली संख्या दो अंक का कुछ ज़्यादा नहीं है, आप ये, ये स्थान छोड़कर यहाँ से लिखिएगा, बस इतने हैं कि तीन का जो गुना करके आएगा वो ये इसमें नहीं लिखना है, यहाँ से लिखना है।
तो यहाँ देखिए तीन पचे पंद्रह, पंद्रह क्या होगा पाँच, बाकी एक, फिर तीन सते इक्कीस, तीन सते क्या होगा इक्कीस, एक कितना होता है बाईस, बाईस का दो, बाकी अब दो होगा क्योंकि बाईस दो पर दो बाईस लिखते हैं। फिर उसी प्रकार तीन छः कितना होगा अठारह, अठारह अब बाकी में दो था, अठारह दो कितना हो जाएगा बीस, कितना होगा बीस। अब सबको आप जोड़ दीजिए, क्या करना है जोड़ दीजिए, तो जीरो का जीरो ही होगा, पाँच पाँच दस, दस का जीरो बाकी एक, तीन दो पाँच एक छः, फिर ये एक हो जाएगा और ये दो हो जाएगा। इस प्रकार आप आसानी से दो अंक का क्या बना सकते हैं, तो गुना बना सकते हैं। अब चलिए इसी में देखते हैं आ, तीन अंक का। तीन अंक का भी आसान है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। देखिए सबसे पहले एक अंक का कर लेते हैं, तो दो एकम क्या हो जाएगा दो। जब भी आप गुना बनाइएगा तो ये ध्यान रखिएगा सबको लाइन क्रम बाय रखे, जैसे ही पाँच है तो इसी के नीचे सजा दिए, कितना अच्छा लग रहा है जोड़ने में। तो दो एकम दो, फिर दो एकम दो, दो को जीरो से करते हैं तो जीरो आ गया, फिर दो को दो तीन बार में लिखते हैं क्या दो तिया छः, फिर दो एकम दो, ये तो दो से हो गया गुना, ठीक। अब हम करेंगे तीन से, तो अब तीन से करेंगे तो यहाँ से नहीं करेंगे, यहाँ से लिखेंगे तीन एकम तीन, फिर तीन एकम तीन, तीन को जब जीरो से करेंगे तो कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा। तीन को जीरो से करने के बाद कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा। फिर जब तीन को आप जीरो से कर दिए, अब तीन को तीन से करेंगे तो तीन तिया कितना हो जाएगा नौ होगा, कितना होगा नौ। फिर तीन को एक से करेंगे, तीन एकम क्या हो जाएगा तीन। फिर अब क्या है दो से फिर है तो दो से हम फिर से करते हैं, तो अब ये लाइन छोड़ देंगे, यहाँ से करेंगे दो एकम दो, फिर दो एकम दो, दो को जीरो से किए तो जीरो, दो तिया छः, फिर दो एकम दो। थोड़ा हम जगह छोटा लिए थे इसलिए ऐसा लग रहा है, लेकिन आपको समझने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए अब यहाँ पर सबके सामने लिखें दो को दो ही लिख देंगे, दो और तीन को जोड़ते हैं कितना आता है, दो और तीन को जोड़ते हैं तो पाँच आता है, तो पाँच हम लिख देंगे। फिर तीन और दो को जोड़ते हैं तो भी पाँच आता है, तो पाँच लिख दिए। अब देखिए छः और दो, छः दो कितना हो गया आठ, फिर देखिए दो और नौ, नौ दो ग्यारह। अब देखिए यहाँ पर ग्यारह हो रहा है तो ग्यारह का एक लिखे, बाकी एक ना है, एक इसमें जुट जाएगा, तो छः तीन नौ एक दस, दस का जीरो, बाकी एक, दो एक तीन। इस प्रकार आपने तीन अंक का गुना भी देख लिया। अगर आपको तीन अंक के गुना में कहीं भी दिक्कत होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर कर सकते हैं, मैं उस पर भी अच्छे से वीडियो बना दूंगा। ऐसे भी इसमें दिक्कत नहीं होना चाहिए, आप जितना स्टेप इधर पीछे जाते हैं उतना स्टेप, अगर चार अंक पाँच अंक का भी रहे तो इतना स्टेप पीछे होते जाइएगा, समझ गए। इस प्रकार आप चलिए अगला जो है अब हम भाग सीखने वाले हैं। क्या सीखने वाले हैं? भाग।
देखिए भाग कुछ इस प्रकार आपको दिया रहेगा। इसमें भाग को समझने से पहले यदि आपको दो का टेबल, पाँच का टेबल याद नहीं है तो आप याद जरूर कर लीजिए। होता क्या है, अगर आपको टेबल याद रहता है तो आप जल्दबाजी में कर सकते हैं, यानी तेज़ी से कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको टेबल में दिक्कत होती है, परेशानी होती है, तो आपको लेट लग सकता है। देखिए यहाँ पर आठ है तो दो का टेबल हमें पढ़ना है, तो दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चौक आठ, दो पचे दस। देख रहे हैं, अब हमको यहाँ देखना आठ है, यहाँ पर दो पचे दस आ रहा है और दो चौक कितना आता रहा आठ, तो आठ के जो नज़दीक होगा, बहुत ज़्यादा नज़दीक, और इससे छोटा नज़दीक में भी ना, इससे बड़ा नहीं होना चाहिए, तो नज़दीक होगा और इससे छोटा होगा वो लगा सकते हैं, या इसके बराबर। तो दो चौक कितना होता है आठ, तो आठ यहाँ लिख देंगे, तो डायरेक्ट लग गया। अब इसको घटाना है, क्या करना है, घटाना है। आठ में से आठ गया, जीरो बोले या क्रॉस कर दीजिए, ठीक। अब क्या अगली संख्या को उतार देंगे उसी स्थान पर। अगली संख्या क्या है, चार है, चार को लिख दिए। अब फिर दो का टेबल पढ़ना है, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो कितने बार में आ रहा है, दो बार में। अब दो बार में चार क्यों लगाए, दो तिया छः क्यों नहीं लगाए, क्योंकि छः ज़्यादा हो जाता चार से, घट नहीं सकता। और दो एकम दो नहीं लगाएंगे क्योंकि अगली संख्या चार इसके बराबर हम लगा सकते हैं, ठीक। चार में से चार गया, ये भी खत्म हो गया। अब कितना उतरा, तीन उतरा। अब देखिए दो एकम दो, दो दूनी चार, चार तीन से ज़्यादा हो जाता है, इसलिए चार नहीं लगाएंगे, तो एक बार में लगाएंगे कितना, दो एकम दो, और इसको घटा देंगे, तीन में से दो गया कितना बचेगा, एक, ठीक। इसमें कुछ समझेंगे, अगर किन्हीं को डाउट रहा होगा तो इस पर ध्यान दीजिएगा। देखिए क्या करते हैं, तो इसको जब बोलते हैं इसका टेबल, तो इसके टेबल में जो ये संख्या उसके नज़दीक आना चाहिए या उससे कम आना चाहिए, ज़्यादा कम नहीं, नज़दीक कम, ठीक, और उसके बराबर आता है तब हम वो संख्या लेंगे। देखिए पाँच का टेबल जब पढ़ते हैं, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, तो नौ से ज़्यादा हो जाता है तो ये तो नहीं लेंगे, दस नहीं लेंगे तो उससे पीछे जाएंगे, तो पाँच एकम क्या लेंगे, पाँच, एक बार में क्या लेंगे, पाँच। अब इसको घटा लेंगे, नौ में से पाँच के कितना बचेगा, चार बच गया। अब इसको उतार देंगे सात को, कितना हो जाएगा, सैंतालीस। फिर इसका टेबल पढ़ेंगे पाँच का, पाँच के कितने बार में आता है, तो पाँच का जब टेबल पढ़ते हैं तो पाँच नमा कितना होता है, पैंतालीस, और पाँच नमा पैंतालीस होता है तो इसको यहाँ पर नौ बार में लगा देंगे, पाँच नमा पैंतालीस इसके करीब। अब इसको घटा लेंगे, सात में से पाँच गया कितना बचेगा, दो, ये कट जाएगा। और ऊपर उतरेगा कितना, छः। फिर पाँच का टेबल पढ़ते हैं तो पाँच चौक कितना होता है, बीस, पच्चीस पच्चीस, पाँच छः तीस, तीस ज़्यादा होता है इसके करीब, और कौन है तो पच्चीस है, तो पाँच, पाँच बार में जब करते हैं तो पच्चीस कितना होता है, पच्चीस। अब इसको जब घटाते हैं तो एक होगा यहाँ पर, ये क्रॉस उन्हीं कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर वो फिर अंक उतरेगा पाँच, अब ये पंद्रह हो गया। पाँच का टेबल जब तीन बार पढ़ते हैं तो पाँच दिया पंद्रह हो जाता है। इस तरह आप बना सकते हैं भाग को भी।
I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। और साथ ही साथ यदि आप इस चैनल पर नए हैं और इस चैनल पर अगर आपको कोई अच्छा वीडियो या कोई ख़ास वीडियो आप बनवाना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में करिए, मैं उस पर अवश्य वीडियो बनाऊंगा। और यदि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।